Hello everyone, welcome back to my channel. आज की वीडियो में ऑल ओवर पाँच मीटर कपड़े से फुल सूट की कटिंग करेंगे। तो ये देखिए, पाँच मीटर कपड़ा है हमारे पास, ऑल ओवर सूट है, इसमें फुल सूट की कटिंग करेंगे। तो ये देखिए, सबसे पहले हमने कपड़े को खोल लेना है और जो पाँच मीटर कपड़ा होता है उसमें हम किसी भी साइज़ का सूट इजीली बना सकते हैं। तो ये देखिए, सबसे पहले कपड़े को खोल लेंगे और इसको सिंगल बिछा लेंगे। देखिए, मैं इसी तरीके से ऑल ओवर सूट की कटिंग करती हूँ। अगर आपको मेरा ये तरीका पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो ये देखिए, सबसे पहले हमने जो कुर्ती बनानी है उसकी लेंथ के लिए कपड़ा निकालना है। तो ये देखिए, ये हमने रेडी लेंथ अड़तीस इंच रखनी है इसकी और साढ़े तीन इंच मैंने फोल्डिंग के लिए लिया है। तो देखिए, जो ये मार्क लगाया है हमने, यहाँ से हमने कपड़े को पकड़ना है और इसको फोल्ड कर लेना है। ये देखिए, इस तरीके से, इस तरीके से डबल फोल्ड करेंगे इसको और अच्छे से सेट करेंगे। तो ये देखिए, और इसको यहाँ से हम कटिंग कर लेंगे और अलग कर लेंगे इस कपड़े को। अब इस कपड़े में से हमने कमीज़ के लिए कपड़ा निकालना है। उसके लिए हम जो हमारा हिप साइज है उसमें हमने मार्जिन को ऐड कर लेना है और उसके अकॉर्डिंग हमने ये इस तरीके से मार्क लगा लेना है। ये देखिए, जो मैंने लगाया हुआ है। अब देखिए, जो हमने ये मार्क लगाया है, यहाँ से हमने कपड़े को फोल्ड करना है इस तरीके से। कपड़े को हमने अच्छे से सेट करना है। अगर हमारे कपड़े में कान है तो हम, हमें कान को पहले से ही निकाल लेंगे और फिर हम कुर्ती के लिए कपड़े को निकालेंगे और यहाँ से कटिंग कर देंगे और इस कपड़े को अलग कर लेंगे। देखिए, तो ये हमारा कमीज़ के लिए कपड़ा निकल गया है। अब इसकी मार्किंग करना मैं नहीं बताऊंगी क्योंकि मैं इस वीडियो में आपको जो हमने सूट निकालना है पाँच मीटर ऑल ओवर सूट से, उसका तरीका बता रही हूँ कि कहाँ से हमने क्या निकालना है। तो देखिए, ये जो कपड़ा है साइड से निकला है, इसमें हमने सलवार के पल्ले निकालने हैं। देखिए, जो हमने कमीज़ के लिए कपड़ा निकाला था उसकी साइड से जो ये कपड़ा निकला है, इसमें हमने सलवार के पल्ले निकालने हैं। तो ये देखिए, हमारा पूरा है ये कपड़ा। हमने सात इंच की मोहरी बनानी है, तो ये हमारा तेरह इंच का कपड़ा निकल गया है। इसमें परफेक्ट हमारी पोंचे बनेंगे। और जो ये कपड़ा निकला है, इसको भी हम यूज़ में लेंगे। अब देखिए, कपड़े को हमने इस तरीके से फोल्ड किया है, किनारे से किनारी मिलाकर, जो हमारे कपड़े की लेंथ है उस साइड से। और अब ये हमने इसमें बेल्ट के लिए कपड़ा निकालना है। तो बेल्ट में सात इंच की ले रही हूँ और इसको कटिंग कर देंगे। तो ये हमारी बेल्ट हो गई है। और जो कपड़ा हमारा निकला था, जो हमने पल्ले बनाए थे सलवार के, उसमें से इसमें जॉइंट डाल देंगे और जो बेल्ट में जो कपड़ा कम है उसको हम पूरा कर लेंगे। अब हमने कपड़े को इसी तरीके से फोल्ड रखना है। अब इसमें हम बाजू निकालेंगे। देखिए ये फोर फोल्ड कर लेंगे बाजू के लिए हम इस तरीके से। ये देखिए ये बाजू की हम लेंथ ले लेंगे। इसी में हमने फोल्डिंग के लिए जो मार्जिन लेना है वो ऐड किया हुआ है और यहाँ से ये मार्क लगाकर इसको कपड़े को कटिंग कर लेंगे। देखिए, और जो कपड़े की जो खुली साइड है, देखिए फोर फोल्ड है हमारी बाजू, इसको हमने अपनी साइड रखा है। ये देखिए, अब इसमें से स्लीव्स की कटिंग कर लेंगे, जो भी हमारा मेजरमेंट है उसके अकॉर्डिंग। तो ये देखिए मार्किंग हमने कर ली है स्लीव्स की, अब इसकी भी कटिंग कर देते हैं। ये देखिए स्लीव्स की कटिंग हो गई है। अब हमारी बाजू की कटिंग हो गई है, सलवार के पल्ले निकल गए हैं और हमारा कमीज़ की कटिंग हो गई है। तो बाकी हमारा है कली हमने निकालनी है। तो अब जो भी हमारा कपड़ा बचा है, ये देखिए इसको हमने डबल फोल्ड कर लेना है इस तरीके से, कपड़े को सिंगल करते हुए। देखिए इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे कपड़े को। और इसमें से जो भी कपड़ा है इसमें हमने कली को निकालना है। तो ये देखिए इस तरीके से, और जो कली की कटिंग होती है वो मैंने बहुत बार बताई हुई है। तो ये देखिए यहाँ से हम एक साइड से लेंथ लेंगे सलवार की। देखिए इस साइड से मैंने जो कटिंग वाली है हमारी कपड़े की साइड, उस साइड से लेंथ ली है, दूसरी साइड से हमने लेना है। ये देखिए इसके अपोजिट, यानी कि जो फोल्डेड साइड है हमारे कपड़े की, इस साइड से हमने लेंथ लेनी है सलवार की। कपड़े को अच्छे से सेट रखेंगे।
अब देखिए यहाँ से हम लेंथ लेंगे सलवार की, सात इंच बेल्ट के लिए निकालने के बाद, और यहाँ पर ये मार्क लगा देंगे और ढाई इंच ये दोनों साइड हमने पोंचे के लिए रखना है। इस तरीके से जो हमने मार्क लगाए हैं इनको ऐसे मिला देंगे। ये देखिए, ये कपड़ा है पूरा कैमरे में आ नहीं रहा है। इस तरीके से मिला देंगे इसको और कटिंग कर लेंगे जो हमने मार्क लगाए हैं उन पर। तो ये देखिए कलियों की कटिंग हमने कर ली है और ये देखिए इसमें फुल हैवी सलवार हमारी बनेगी। जो पाँच मीटर कपड़ा होता है उसमें हमारी सलवार फुल हैवी बनती है। तो देखिए सूट की हमारी कटिंग हो गई है। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर से करके जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you, thank you for watching.